Very very good morning to all of you. और एक काइंड रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग मेरा वीडियो डेली देखते हैं तो मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप कमेंट कीजिए, और अगर जिसने बेल आइकन नहीं दबाया प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि मेरा हर वीडियो बनाने के बाद आपको हर अपडेट मिलता रहे और इसी अपडेट के साथ हम आपके बीच आते रहेंगे। और अगर आप अपडेट मैं देते रहूँगा और आपको अपडेट मिलते रहेगी तो आप मेरा हर वीडियो देखेंगे और हर वीडियो का नोटिफिकेशन आएगा। मेरा इंग्लिश भी क्लास चल रहा है, सॉरी इंग्लिश अभी स्टार्ट हो रहा है, मैथ स्टार्ट हो चुका है, ज्योग्राफी स्टार्ट हो चुका है, लूसेंट स्टार्ट हो चुका है, reasoning में पढ़ा रहा हूँ, तो सारे सब्जेक्ट एक साथ मतलब चल रहा है। और मुझे लगता है कि यदि आप क्लास रेगुलर करेंगे तो आपको बेनिफिट होगा और एसएससी में कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। आप मैं क्योंकि जो भी हर टॉपिक पढ़ाया या हर टॉपिक बारीकी से लेके चला जा रहा है ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। तो इस उम्मीद के साथ चलते हैं हमारा dice test type number 9 reasoning classes. Reasoning में dice test है और टाइप नंबर 9। इस टाइप में क्या देखेंगे कि कभी कभी क्वेश्चन ट्विस्ट कर किया जाता है। क्वेश्चन में क्या ट्विस्ट किया जाता है कि दिए गए पासे में से, दिए गए आकृति में से आपको ये बताना है कौन सा पासा नहीं बन सकता है, कौन सा पासा नहीं बन सकता है। तो अब उसमें हम लोग चलेंगे, कौन सा पासा नहीं बन सकता है उसमें हम लोग देखेंगे। तो चलिए देखते हैं डाइस नंबर टाइप नंबर 9। देखिए सर, जो दिए गए पासे हैं, ठीक है, इसमें आपको मैं फिर से समझा देता हूँ। ये जो एक का अपोजिट पहले निकालना, दो का अपोजिट क्या है 4, तीन का अपोजिट क्या होगा 5 और एक के अपोजिट क्या होगा 6। तो दो के अपोजिट लिखे 4, तीन के अपोजिट लिखे 5 और एक के अपोजिट 6। तीनों मैंने अपोजिट लिख दिया। और क्वेश्चन क्या है कि दिए गए आकृति में से कौन सा नहीं बनाया जा सकता, समझ में आ रहा है, कौन सा नहीं बनाया जा सकता, यानी इसमें पिछले टाइप से बिल्कुल ये विपरीत होगा। इसमें जो पेयर होगा 2 4 3 5 और 1 6, जिसमें पेयर नज़र आ जाए वही आंसर होगा। पिछले में क्या था, जिसमें पेयर आ जाए उसमें नहीं होगा। इसमें क्या है, जिसमें पेयर नज़र आ जाए वही होगा। क्योंकि बोला जा रहा है कि इस आकृति में से अगर मोड़ दिया जाए तो कौन सा आकृति नहीं बनेगा। देखिए इधर एक है एक यहाँ से, फिर एक के बाद 5, 5 यहाँ से और यहाँ फिर 4, तो यहाँ 4, यानी क्या ये बन सकता ही नहीं बन सकता, क्योंकि तीनों से एक एक लिया गया है, 1 5 4, तीनों से अलग अलग लिया गया है, तो ये बन सकता है। तो दूसरा देखिए 6 4 5, 6 4 5, क्या ये भी बन सकता है नहीं बन सकता? बन सकता है, है ना। ये देखिए 2 4 1, 2 4 1, यानी ये क्या हुआ, ये नहीं बन सकता, नहीं बन सकता ना, क्योंकि 2 और 4 एक ही साथ है, है ना। तो ये क्या हुआ, नहीं बन सकता, और एक हमारा यानी ये वाला गलत। और यहाँ देखिए 3 2 6, 3 2 6, यानी ये भी बन सकता है, है ना। तो क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा नहीं बन सकता, तो कौन कौन नहीं बन सकता, एक ये बन सकता है, ये बन सकता है, ये बन सकता है, तो कौन नहीं बन सकता, ये नहीं बन सकता। तो आंसर क्या होगा हमारा, आंसर होगा हमारा सी। सी हमारा क्या होगा, आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये तीनों तो बन रहा है ना। आंसर क्या होता है, जो नहीं बन रहा, तो ये नहीं बन पाएगा, तो यही हमारा आंसर होगा। आप कंफ्यूज क्या करेंगे मैं आपको बताता हूँ। कंफ्यूजन ये होगा कि तीनों सही लगा देंगे, आप कंफ्यूज कर जाएंगे यार तीनों तो बन रहा है, और आपका क्वेश्चन क्या नहीं बनना चाहिए, तो नहीं बनना चाहिए, आपको यही नहीं बन रहा है, तो सी ही हमारा आंसर होगा। बस इतना ही करना है। क्वेश्चन कैसा भी हो आंसर हमारा इसी प्रकार होगा। बेसिक कंसेप्ट समझाना था, आप कंसेप्ट शायद समझ गए होंगे, और मुझे उम्मीद है कि आप क्वेश्चन एक बार फिर से एक बार कोई क्वेश्चन ले लीजिए और बनाइए, आपको समझ में आ जाएगा। एक क्वेश्चन मैं देता हूँ, आप यदि उसको बना दिए तो आप उसको समझ जाएंगे, मैं आप समझ गए हैं। देखिए जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में भी ऑप्शन आपको क्या दिया गया है कि दी गई आकृति में से कौन नहीं बनेगा, तो जो नहीं बनेगा वो देखना, वही हमारा आंसर होगा। तो सबसे पहले अपोजिट निकालिए, सी का अपोजिट क्या होगा, बोलिए, सी का अपोजिट डी, ए का अपोजिट एफ, और बी का अपोजिट ई। ये हमारा ऑप्शन हो गया। अब देखिए इसमें अगर क्वेश्चन नहीं बन सकता तो नहीं बन सकता मतलब क्या, या तो ये पेयर, या तो ये पेयर, या तो ये पेयर, इन तीनों पेयर में से जो मिल जाएगा वो आंसर हो जाएगा। सिंपल सा, बहुत आसान है। तो जो पेयर खोज लीजिए कहीं पर है, सी डी पेयर है, यही हमारा आंसर है। सिंपल सा लॉजिक, बाकी चेक करने की जरूरत नहीं है। देखिए इधर बाकी जो नहीं है तो नहीं होने का मतलब क्या है, तीनों में से एक एक एलिमेंट होगा, इन दोनों में से एक हो, इन दोनों में से एक, इन दोनों में से एक। देखिए एफ, ए और एफ में से एक है, डी सी और डी में से एक है, बी बी और ई में से एक है, ये बनेगा। ये देखिए ई एफ सी, E F C सब अलग अलग है, ये भी बन जाएगा। ये देखिए D B A, D B A, ये भी बन जाएगा। तीनों डाइस हमारा बन जाएगा। इस आकृति से तीनों डाइस हमारा बन जाएगा। कौन नहीं बनेगा? ये वाला बिल्कुल नहीं बनेगा। ये हमारा था टाइप नंबर 9। टाइप नंबर 9 में आपको ये देखना था कि कौन सा आकृति नहीं बनेगा, आपको इस पर देखना था। और मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे। और यदि आपको कोई प्रॉब्लम है, यदि कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और आप लिखेंगे मैं आपको रिप्लाई करूंगा। यदि आपको नहीं समझ में आया तो मैं समझाऊंगा और कमेंट बॉक्स में फिर लिख के दूंगा, या तो अगले क्लास में मैं बताऊंगा। यदि आप कमेंट बॉक्स में समझ सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में समझा दूंगा। और यहीं पे dice test type D type number 9 समाप्त होता है। फिर मिलेंगे अगले क्लास में। Thank you very much.